Hey guys, how's the Josh? मैं हूं चेतन फ्रॉम gaming josh. इस वीडियो में हम बात करेंगे about the Infinix Note 30 5G। Note 30 5G नाम का एक नया फ़ोन आया है इन्फिनिक्स की तरफ से। ये ब्रांड काफ़ी अच्छे फ़ोन्स लाने की कोशिश करता है और काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पर भी, बट कभी-कभी गेमिंग में जैसे हमने कॉमनली देखा है इसके Gyroscope में कुछ इश्यू रहता है या परफॉर्मेंस थोड़ा सा ऊपर नीचे रहता है, but except for a few phones. एक था इन्फिनिक्स ज़ीरो फाइव जी जो बीस हज़ार के आस पास आया था और वो उस प्राइस रेंज में उस टाइम पे मैंने बहुत बार बताया था कि surprisingly one of the best devices under twenty thousand में मैं उस फ़ोन को लेके आता था। अब ये है इनका नया स्मार्टफोन इन्फिनिक्स का नोट 30 5G। तो Note 30 5G में आपको क्या मिल रहा है? The major specs include the Dimensity 6080। यहाँ पर देखिए Dimensity 6080 is its primary chipset और उसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखो तो it has 45 वाट का चार्जिंग और उसके साथ साथ 5000 mAh की बैटरी है, 120 हर्ट्ज़ का यहाँ पर डिस्प्ले है जिसमें आप ऑटो स्विच कर सकते हैं या नहीं तो 60 90 120 के बीच में चूज कर सकते हैं। XOS 13 based on Android 13 and then अलग अलग ऑप्शंस इसके रैम और स्टोरेज के अवेलेबल है। हेडफोन जैक है, DTS surround sound है और JBL का सराउंड साउंड सिस्टम इसमें दिया गया है। एंड फ़ोन एक ब्लॉक की तरह काफ़ी बड़ा फ़ोन है, तो जिनको गेमिंग में इंटरेस्ट है उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा in, in case you want a larger phone in hand. But क्या गेमिंग परफॉर्मेंस में ये अच्छा है वो यहाँ पर हम देखेंगे। But before we start about the gaming aspect, एक क्विक Unboxing यहाँ पर आप देख लो क्या मिलता है आपको इस फ़ोन के पैकेज में। तो पहली बात, ये बॉक्स अच्छा है दिखने में तो काफ़ी अच्छा है। All the details are given on the box itself, तो आपको अलग से कुछ ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बॉक्स ओपन करते ही पहले आपको मिल जाएगा फ़ोन ही। और फ़ोन काफ़ी, जैसे मैंने बोला था, काफ़ी हैवी है ही क्योंकि ऑब्वियसली बैटरी भी ज़्यादा बड़ी है और उसके साथ साथ यहाँ पर डिस्प्ले भी काफ़ी बड़ा है। तो ऑफकोर्स पूरा चैसिस को मिला के ये फ़ोन तो काफ़ी हैवी रहेगा। अंदर आपको फ़ोन का कवर मिल जाता है, उसके साथ साथ एक टेम्पर्ड ग्लास भी अंदर मिल रहा है जो आप यहाँ पर यूज़ करके आ, अपने फ़ोन को, स्क्रीन को प्रोटेक्टेड रख सकते हैं। बुकलेट्स है, साथ में 45 वाट का चार्जर है और USB type C cable है और उसके साथ आपको मिल जाएगा एक यहाँ पर सिम इजेक्टर पिन। तो ये था एक कंप्लीट बॉक्स का पैकेज का ओवरव्यू, क्या क्या आपको मिलता है और आ, मतलब made in India, warranty only in India, ये सब यहाँ पर दिया गया इन्फॉर्मेशन में। आपको मैं यहाँ पर अगर बता दूँ, this is how it shows up here, warranty only in India and also made in India, यहाँ पर ये दोनों चीज़ें दी गई है। एंड 5G का मेंशन है, तो मेजर पॉइंट यहाँ पर आपको एक याद रखने का यह है कि 5G में it supports like 14 bands. तो 5G अगर आपके नेटवर्क में यहाँ आपके लोकेलिटी में है तो 5G का एडवांटेज आप इसमें तो ले सकते हो। एंड डायमेंसिटी 6080 एक नया चिपसेट है जिसमें मतलब स्ट्रेंथ के हिसाब से काफ़ी अच्छा है और 5G connectivity में काफ़ी अच्छा है। बट BGMI की हम बात करें, गेम वापस आ चुका है तो हम इनकी इसकी बात करेंगे अबाउट पर्टिकुलरली ग्राफिक सेटिंग्स की। तो यहाँ पर एक छोटा सा डिसअपॉइंटमेंट रहेगा कि ये फ़ोन में आपको स्मूथ एक्सट्रीम 60 एफ पी एस का ऑप्शन नहीं है, तो आपको मैक्सिमम मिलेगा स्मूथ एंड अल्ट्रा। बैलेंस्ड में भी अल्ट्रा मिल जाएगा बट एच डी में हाई है और एच डी आर का ऑप्शन नहीं है। So these are the option that you are going to get. 40 F P S max खेल सकते हो। बट जो मैंने पहले मेंशन किया था अबाउट द Gyroscope पार्ट, क्या Gyroscope काम करेगा वो यहाँ पर हम देख लेंगे। एक दो क्विक गेम खेलते हैं, पहले एक अरीना खेलते हैं। मैंने इसमें खेला नहीं है सो मैं डायरेक्टली अभी खेल के देखूंगा कैसा इसका परफॉर्मेंस रहेगा। बस सेटअप किया था। और हाँ, ये एक चीज़ मैं भूल गया आपको बताना, ये फ़ोन सिर्फ आपको गेमिंग में नहीं, इसके अलावा बाकी चीज़ों में काफ़ी अच्छा काम आने वाला है, क्योंकि इसका जो बैक है, जो अभी तक मैंने आपको बताया नहीं, this is the back of the phone. और यहाँ पर आप देख सकते हो एक बड़ा सा कैमरा जो ऊपर की तरफ है, that is the 108 megapixel camera. 108 megapixel camera के साथ आपको दो अलग कैमरे भी आते हैं, एक आपको पोर्ट्रेट में काफ़ी अच्छा हेल्प करेगा और एक टू एक्स, अ, शॉट्स लेने में, मतलब जूम शॉट्स लेने में भी काम आएगा। But the major part is about 108MP camera over here. Finally लग गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो this is the phone and, uh, नीचे की तरफ आपको headphone jack and type C port मिल रहे हैं, तो इससे मैं मिरर करके आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ परफॉर्मेंस इसका। एंड, uh, आप देख सकते हो यहाँ पर, uh, अभी Gyroscope देखते हैं पहले कैसे काम कर रहा है। Does, does it work और not? It does work at least इस बार आप देख सकते हैं based on the response here, ये काम तो सही करेगा। गन्स कहाँ से उठाते हैं? Okay let's go. अब ऊपर आपको फ्रेम रेट मैंने लेफ्ट टॉप पे रखा हुआ है ताकि आपको आइडिया दिख जाए कि कैसा इसका फ्रेम रेट रहेगा।
Team match, let's go.
But let's see how the performance is.
First point for the red team. Target down! No mercy! Dead! Clear!
ओए
Enemy down! Cover me! Clear! Reloading! Nice shot!
तो गाइस यहाँ पर परफॉर्मेंस तो है but gyroscope is not fully the proper gyroscope. थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि it is taking in advantage of accelerometer as well.
No mercy! Cover me! Reloading!
Clear! Nice shot! Cover me! No mercy! Cover me! Clear! Reloading! Dead! Cover me! Expired! Reloading! Killing spree for the blue team!
FPS में तो कोई दिक्कत नहीं लग रहा, जो 40 FPS में जितना आना चाहिए उतना ही आ रहा है, उससे ज़्यादा कम कुछ नहीं है इसका।
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Target down! Cover me!
तो that's it. मतलब टीडीएम में तो ठीक है, जैसा था वैसा था। <laughs> एक तो लॉबी भी ऐसा था कि कुछ समझ नहीं आ रहा था, but let's do a couple of Sanhok boot camp test and then पता लग गया कि 40 पे सही है या नहीं, एंड Gyroscope भी प्रॉपर फुल Gyroscope है या नहीं, क्योंकि अभी भी मुझे लग रहा है थोड़ा सा Gyroscope में इट्स नॉट कम्प्लीटली मतलब fully responsive, but much better than previous वाले जो फ़ोन्स थे इनके, मतलब जो इन्फिनिक्स के पहले फ़ोन्स होते थे जिनमें Gyroscope was not at all present, ये उससे तो बेटर लग रहा था मुझे अभी तक। Okay, so this is the Sanhok boot camp test. यहाँ पर देखेंगे कैसा इसका परफॉर्मेंस रहेगा। तो frame rate went to 18 for once, उसके बाद वापस से थोड़ा स्टेबल हो चुका है ये। अभी के लिए तो काफ़ी सही लग रहा है। इनिशियल फ्रेम ड्रॉप तो ठीक है, उसके बाद जब फाइट लेंगे तब सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा देखना कैसा सीन रहेगा इसका। सो लेट्स सी, बंदे तो काफ़ी आ रहे हैं बूट कैम्प में।
अरे क्यों फिनिश दिया, कोशिश क्यों किया फिनिश का। बट गाइस परफॉर्मेंस में मुझे काफ़ी सही लगा। At 40 FPS whatever it was giving काफ़ी सही जा रहा था and it had no issues. But और एक गेम खेलते हैं just to confirm how it goes, क्योंकि नहीं तो यूजुअली पता चल जाता है कि यार कि 40 में भी इट्स अनप्लेएबल, वो वाला फील बिल्कुल नहीं है। I am not saying that Note 30 5G is a perfect gaming phone, क्योंकि ये प्राइस देने के बाद पहली बात तो मुझे एक्सपेक्टेशन रहेगा कि 60 एफ पी एस आना चाहिए, वो नहीं है। तो क्या कैजुअल गेमर्स के लिए ये काफ़ी रहेगा, क्योंकि बाकी स्पेक्स में अगर मैं बात करूं तो it has 5G, it has 5000 mAh battery with 45 watt charging, then it has 108MP camera, 120 hertz display and काफ़ी अच्छे ऑप्शन है in terms of storage and RAM. बाकी चीज़ें जब अच्छी है तो क्या ये गेमिंग में जो कैजुअल गेमर्स रहते हैं जो एक दो घंटा खेलने हैं और उसके लिए मैं बाकी चीज़ें मुझे अच्छी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करनी, उनके लिए अच्छा है क्या? Then I would say yes, because 40 FPS है, 40 is handling well, but यार it all depends on whether you looking at a phone जिनमें 40 एफ पी एस इनफ है, क्योंकि काफ़ी लोग रहते हैं जो कैजुअली भी खेलते हैं बट इनको चाहिए कि स्मूथ एक्सट्रीम हो। यार मुझे जब उस प्राइस रेंज में बाकी फ़ोन्स में स्मूथ एक्सट्रीम मिल रहा है तो इसमें क्यों नहीं, वो वाला फील अगर आपके पास है, वो वाली थिंकिंग अगर आपके पास है, then I won't recommend this phone, क्योंकि फ्रेम रेट बढ़ाना कोई तरीका लगा के या जो भी हम पहले करते थे अभी ज़्यादा नहीं कर रहे हम, जी एफ एक्स टूल और वो सब यूज़ करना, वो तरीकों के बिना अगर आपको 60 एफ पी एस चाहिए then you should look at other phones. इसमें तो नहीं है 60 F P S, but on 40 it is still performing quite decently right now. तो वो एक देख लेते हैं एक बार फाइनल एक गेम खेल के उसके बाद फिनिश करेंगे। But I would say so far I I did like the performance, मतलब ठीक है, it's not bad at all, अच्छा चल रहा है।
इस बार भी फाइट होगी नहीं होगी वो सेकेंडरी है, बट फर्स्टली जब हम लैंड कर रहे हैं कैसा परफॉर्मेंस है, क्या ये ग्लिच हो रहा है, मतलब अटक रहा है या फ़ोन कुछ इश्यू दे रहा है, वो देखेंगे हम। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हो पहले तो इनिशियली जो फ्रेम ड्रॉप होता है वो हो रहा है और बंदे भी काफ़ी आ रहे होंगे साथ में, इसीलिए होता है ये। सो, जहाँ पर आप उतरते हो यूजुअली अगर रैंक पुश कर रहे हो इनिशियली, अगर दूर उतर रहे हो वो फ्रेम ड्रॉप्स भी नहीं दिखते हैं, बट जब लोग ज़्यादा रहते हैं ना आसपास, उसे एक आपको आइडिया लग जाता है कि हाँ बंदे हैं, इसलिए ये हुआ है। अभी अभी देखते हैं कैसा इसका परफॉर्मेंस रहेगा। As you can see right now as well it's not lagging much, but बंदे तो हैं काफ़ी आ रहे हैं। यार मैं क्यों उस टाइम पे गन उठाया, बट ठीक है guys, it was good, it was good. So that's it, इतना ही देखना था। I would say for someone who's looking at a 40 FPS decent device for uh, casual gaming along with some great specs on a phone, then ये फ़ोन अच्छा है। Otherwise for actual avid gamers जो अच्छे से गेमिंग में ही देखना चाहते हैं, then this phone won't be a good recommendation. Otherwise जो इन्फिनिक्स का Note 30 5G है, ये काफ़ी डिसेंट फ़ोन है with 5G and every other capability on its on itself for a price range under 20,000। काफ़ी अच्छी डिवाइस के साथ ये कंपेयर भी कर सकते हो आप इसको। बट इन्फिनिक्स से है तो आप हर बार जैसे सिचुएशन आता है कि Gyroscope चल रहा है नहीं चल रहा है, वो वाले सिचुएशंस में एटलीस्ट इस बार this proved us wrong that gyroscope चल रहा है। इस बार Gyroscope में इतना दिक्कत नहीं है जैसे पहले हमने देखा था कि सिर्फ एक्सेलरोमीटर बेस्ड जो जायरोस्कोप्स होते हैं अप डाउन में वो डिलेड रहते हैं और साइड के उनके मूवमेंट्स आते ही नहीं Gyroscope के, यहाँ पर वो सब नहीं है। It at least works well with gyroscope. तो that's it guys, this was all about the Infinix Note 30 5G smartphone, एक क्विक unboxing और एक quick gaming test with BGMI। आपको अगर कुछ और भी जानना हो तो नीचे कमेंट कीजिए, I would try to answer them. ये फ़ोन मेरे साथ रहेगा काफ़ी दिन तक, तो मैं इसको वापस से अगर कोई अपडेट आ रहा है, कुछ आ रहा है, तो इसके साथ मैं रिव्यू करूंगा वापस से। तब तक के लिए ये था हमारा overview of the Infinix Note 30 5G। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो gaming josh को। Keep the josh high, see you next video.
Evolution.